अपने पसंदीदा शोग देखनी के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले एड आरायन भगवान कीजे जे इशा बिड़ा आव सबको प्रशाद दो जी भया अरे थोड़ा थोड़ा इखाऊंगा अरे कुछ नहीं होगा एक दिन राइटिंग नहीं करोगे ना तो मोटे नहीं होगे अरे प्रशाद है खालो अगवान कल्यान करेगा क्या कर रही हो दीदी शाने देख लिया तो आपके संस्कारी भव और एक पोल खुल जाएगी ये लो आप भी जा याद रखतोगे तैंक्यू भाबी भाबी कथा में भी सीरियल देख रही हो करश्पा क्या कर रहे हो तुम हमने बाओजी के लिए कथा रखाई और तुम ये अरे भाई जब बाओजी को कोई परेशानी नहीं तो किसी और को क्या प्राबलम है भाई अम सौरे बाबुजी बेटा तुमें कित्ती बार समझाया है कि तुम मेरी बहु नहीं अलग संबंद होता है, एक अपनी अलग आस्ता होती है, और फिर बहु को पूजा पाट में दिल्चस्पी नहीं, इसका मतलब यह थोड़ी है, कि हमारी बहु के मन में खोट है, हाँ, यह हमारा दिल रखने के लिए यहां पूजा पाट में बैठी, यही हमारे लिए बहुत है खबरदार जो किसी ने कुछ कहा तो सुनिए, सब आपका इंतिसार कर रहे हैं चलिए आप भी? जी सारी तैंदो आप सभी का यहां आने के लिए आभार व्यक्त करता हूं आज से ठीक 30 साल पहले मैंने बहुती संघर्ष के साथ महेश्वरी कंपनी की शुरुवात की थी आप लोगों को यहां आज यह बताने के लिए बुलाया है कि आज के बाद मैं इस संघर्ष से रिटायर हो रहा हूं और आज के बाद से कारोबार की बागडोर मेरे बच्चे संभालेंगे आजाओ बच्चों उम्मीद करता हूँ के जिस तरह से आप लोगों ने अब तक मेरा साथ दिया आगे भी उसी तरह से इन लोगों का साथ दोगे कॉंग्रेचलेशन्स मूमिठाकर भाई हम बेरी सॉरी भाईया बट हम आपसे अग्री नहीं करते ये इंदवर वाली प्रोजेक्ट में जो रेटा आपने कोट के हैं भाईया वो बहुत ज़ादा है अगर ये रेट हम कोट करेंगे तो वो टेंडर हमें कभी नहीं मिलेगा भाईया हमें भी आशिश भ्या की बास सही लगती है आशिश और इशा ने हमसे अच्छे कॉलेज बें पढ़ाई की है बिसनस के डिगरी भी ली है मगर आप बड़े हो तो आपका तजुर्बा भी जादा होआ ना इशा और आशिश तुम दुनों हम पर भरोसा रखो क्योंकि हमारे पास तुम दुनों से ज्यादा एक्स्पेरियेंस है इसलिए जो कोटेशन्स हमने दिये ना उसी के साथ टेंडर समभिक करो और देखना ये टेंडर हमें ही मिलेगा ओके भाईया भाईया हमें लगता है कि हमें प्रेम भाईया को बिना बताए एक टेंडर कोर्ट समिट कर देना चाहिए तुम क्या कह रही हो इशा भाईया को बता चलेगा तो तो वो खुश होंगे देखिए वो भी कंपनी का भलाई चाहते हैं, just because उनको लगता है कि हम छोटे हैं और हम गलत फैसला ले रहे हैं, वो हमें ये टेंडर नहीं कोट करने दे रहे हैं, लेकिन एक बार अगर हमें टेंडर मिल गया, तो वो हम भी भरोसा करने लगेंगे, और हमारे फ्यूजर के लिए भी ये सही है, तुम सही कहा रह करिश्मा, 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 आज हम बहुत खुश है, बहुत खुश, अरे, क्या हूआ पूछागी नहीं क्यूँ, हाँ आपको इंदोर वाला टेंडर मिल गया है है ना हाँ लेकिन तुम्हें अच्छा तो साले साथ वरु ने तुम्हें सब बता दिया ना गरुष्मा यह हमारी पहले जीत है आज हम बहुत खुश है एक्चुली हमें समझ नहीं आ रहे है कि आपको बेवकुफ कहूं या पागल यह तुम क्या कह रहे हो गरुष्मा एक्चुली जिस टेंडर के लिए आप इतना खुश हो रहे हो ना वह आपकी वज़े से नहीं आशिश और इश्या की वज़े से मिला है उन्होंने कम कोड किया है आपसे बीना पूछे क्या हुआ यकीन ही हो रहा है ना आपको हमें पता था आपको यकीन कहां होता है हमारी बातों पे खुद ही देख लो यू बेवकुफ के तरह या खुश होने से बेटर है पहले सच्चा ही जाना करिश्मा हम आशिश और इश्या से बात करेंगे इस बारे में हम श्यूर ऐसा करने के पिछे ना उनकी कोई वज़ा रही होगी है ना वज़ा है वो आपके भरोसा नहीं करते बेवकुफ समझते हैं वो लोग आपको इसलिए आपके कहने के पात भी उन्होंने अपने अकसर भाई अपनी बेहन को तफा देता हैं पर वां क्या तफा दिया है ना आपके भाई बेहन दोनों मिलकर आपको बैज़त दिये आपको तफे में उन्होंने आपको पताए हम आपकी जगह होते ना तो इस हरकत के बाद उनके साथ काम करना तो क्या एक छत के नीचे भिन प्रेम भाईया, मूरत निकला जा रहा है फाइनली, आप आ गए, अब चलिए, आईये कितना इंतिजार करवाते हैं भाईया, बैठिए देडे, आपने इंचीजों को टेंडर वाली बात बताई दी न, वो कोई तमाशा क्यों नहीं कर रहा है चिंगारे तो हमने लगा दियो, अब बस फटने की देर है पैसे भ्याश्यों मूरत है घर के बटवारे का अब ये प्यारा सा तौफ़ा मेरी प्यारी सी बहन के लिए वाव, मेरे लिए? हम, ओ, कितना सुन्दर है, थैंक यू अब आपकी बारी है भाईया, जली से बताईए क्या लाए है हमारे लिए हाँ प्रेम, क्या गिफ्ट लेकर आया है तू बताईए? माफी पिशा, हम तुम्हे और आशिष दोनों को तौफ़े में माफी देना चाहते हैं माफी, किस बात की माफी? अपने बड़े भाई की बेजदी करने के लिए क्या? उनका बरोसा तोड़ने के लिए उनके बिजनस अड़ों को ना फॉलो करने के लिए और उनके पीट के पिछ से जाने के लिए नहीं भाईया, ऐसा बिलकुल नहीं है हमारा इंटेंशन आपको इंसल्ट करने का नहीं था हाँ भाईया, हम तो बस कंपनी का भला चालते थे और कुछ नहीं पहले साफ साफ बताओ बात क्या है वो क्या है आखिर हम बताते हैं, बाउजी इशा और आशीश को लगता है कि इस बिजनस को सभालने की काबलियत हमें नहीं है है न इशा? नहीं भाईया, ऐसा बिलकुल भी नहीं है जूट मत बरो अगर ऐसा नहीं था तो तुम दुन हमारे पीट के पीछे क्यों गए हाँ? अगर तुम दुनों को ऐसा लगता है कि हमारे लिए हुए फैसलों से इस कंपणी का रुकसान होता है तो ठीक है हमें इस कंपणी में काम नहीं करना है हम आज अभी और इसी वक्त ये घर और ये कंपणी दोनों छोड़ कर जा रहे है करश्मा चलो प्रेम भाया प्रेम भाया प्रेम तु समझाना प्रेम भू माजी उनका डिसिजन है आम सॉरी भाव भाव सुनताओ भाया प्रेम अगर हमसे कोई गलती हो गए हो तो हम आफी मांगते है उसके लिए हाँ भाया ऐसी गलती दुबारा रिपीट नहीं होगी आप घर जोड़के मत जाए भाया प्लीज भावी भावी बेटा मत जा रुख जाओ बेटा मावा उजी हमें मार्क कर दीजे बस भाया प्रेम प्लीजाना भाया ये हम बहुत खुश है भाई आखिर कर करिश्मा का करिश्मा हो ही गया अब तो ना हमें सुबह सुबह रोज वो आरती भजन किरतन की अवाज सुननी पड़ेगी ना ही ये पल्लू डालके जी माजी जी बाबुजी वाला ड्रामा करना पड़ेगा अब हम आजाद हैं भाई अब हम जो चाहे वो कर सकते हैं हाँ दीदी आखिरकार आपका जीजू से शादी करने का मकसद पूरा हुआ लग प्रॉपर्टी कमपनी सब आपका अमें तो लगता था ये महेश्वरी परिवार का बड़वारा कभी होई नहीं सकेगा लेकिन आपने तो कवाल कर दिया और नहीं तो क्या भाई वो क्या है ना हम अपनी लाइफस्टाइल पर कॉंप्रमाइज नहीं कर सकते हैं भाई तुम्हें पता है उन्होंने अपनी कमपनी का नाम क्या रखा है करिश्मा प्राइवेट लिविटेड अपनी फर्स्स मीटिंग के लिए आज हो क्या प्राइब आगे तुझा दर्वाजा खोल आगे अरे जीजा जी कैसे गई मीटिंग आगे आप कैसी रही आपकी मीटिंग बहुत बुरी हमें एक क्लाइट नहीं मिला हम तो यह सोचकर परिशान हो रहें कि क्लाइट नहीं मिलेंगे तो और आएंगे कहा से यह कंपनी हम चलाएंगे कैसे डोंट वरी आप एक काम क्यों नहीं करते आप महाईश्वरी एंपायर्स के क्लाइट को क्यों नहीं कॉंटक करते जब उन्हें पता चलेगा कि आपने एक अलग कंपनी को लिए तो आपके साथ जरूर काम करना चाहेंगे नहीं करिश्मा हम अपने भाई भेन के खिलाफ नहीं जा सकते और महाईश्वरी एंपायर्स से हम कभी तंपीट नहीं करेंगे अरे अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो उन्हें पता कैसे चलेगा कि आप सही थे और वो गलत अगर आप उन्हें बिजनेस में नहीं हराओगे तो वो हमेशा यहीं सोचते रहेंगे कि आप बेवकुफ हो आपको कुछ नहीं आता अब आप बैठिये में चाय बना कर लेके आती हूँ ठक गए ना बाबुजी बाबुजी हमें बहुत टेंशन हो रही है प्रेम भाई हमारे सारे क्लाइंट्स को फोन करके कम रेट्स में टेंडर उफर कर रहे है अब हम तुम लोगों को क्या सला दे मिटा हमने इतनी बड़ी-बड़ी मुसीबतों का सामना किया है अपनों के साथ तुम लोगों के लिए और अब देखो क्या हो रहा है प्रेम जो भी करे उसे करने दो उसकी वज़े से अगर हमारी कमपनी को कुछ नुकसान होता है तो सैन कर लो लेकिन प्रेम से कुछ बत कहना बाबुजी हम यह अपने फायदे या नुकसान की बात ही नहीं कर रहे है हमें तो प्रेम भया की फिक्र है वो जिस तरह टेंडर इतने कम रेट पर कोट कर रहे है अगर वो ऐसा ही करती रहे तो उनकी अभी शुरू की हुई कमपनी शुरू होने से पहले बैंक प्रप्ट हो जाएगे बाबुजी हमें लगता है कि हम एक बार प्रेम भया से बात करनी चाहिए प्रेम क्या हो आपको आप थीक तो है क्या कर रहे है और कुछ थीक नहीं है हम प्रेवकूफ है बस मैशोरे अमपार के क्लैट्स को पाने के लिए जो रेट्स हमने उने दिये वो वो पॉसिबल ही नहीं है अगर हमने असा किया ना वो पंपनी शुरूओने से पहले यह बैकर अप ठो जाएगी अशिश और इशा सही सोचते थे हमें बुझन साइनसी नहीं है नहीं भाईया हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं अशिश इशा तुम तुम दोने हाँ भाईया भाईया हमें माफ कर दीजे हमने आपकी बात नहीं मानी लेकिन हम आपको बिल्कुल भी डिस्रिस्पेक नहीं करना चाते थे भाईया हाँ भाईया हमने अज तक जो कुछ भी सिखा है आप से ही सिखा है आपके बिन हम कुछ नहीं हैं भाईया वापस आचाहिए, हमें आपकी बहुत जरूरत है प्लीज बहिया हम यहाँ पर यह सोच कर परिशान हो रहे थे कि जब तुम दोनों को हमारे लॉसस के अबार में पता चलेगा तो तुम दोनों हसो होगे हम पर नहीं बहिया कितना गलत सोच रहे थे नाम इतने साल साथ में रहने के बाद भी हम यह समझ नहीं पाए कि तुम दोनों कितना प्यार करते हम से करिश्मा, करिश्मा, तुम ने देखा, आशिश और इशा हमें घर वापस ले जाने आए तुम समान पैक कर लो, हम शाम को वापस जाएंगे, ठीक है? जी आज आज आम बहुत खुष हैं, बहुत खुष, थैंक यू सो मच वे निस्टिव भीया आज मिस्टिव लोट, थैंक यू सालों लग जाते हैं, किसी रिष्टे को सीचने में, उसे मजबूत बनाने में, लेकिन उसे तूटकर बिखरने में एक पल का समय भी नहीं लगता आपके एक गलती, ना केवल आपको, बलकि आपके पूरे परिवार को बरबाद करके रख देती है नमश्कार मैं आमित पचोरे, और आप देख रहे हैं क्राइम अलग है पदी-पत्नी का रिष्टा ऐसे दो दिनों का संगम होता है जो एक दूसरे की खामियों और खूबियों को गले लगा कर, समझौता करके फ्रेम के साथ विबाहित जीवन का निर्वाहा करते है लेकिन यहां करिश्मा और उसका भाई, तो अलग ही करिश्मा कर रहे थे कलियों के इस जमाने में, ऐसा ससराल मिलने के बावजूद भी करिश्मा को उसकी कदर नहीं थी क्योंकि करिश्मा के दिमाग में एक ही बात थी, कि कैसे वो महिश्वरी परिवार की जायदाद को खडब ले और अपने लालज को पूरा करने के लिए करिश्मा किसी भी हद तक जाने को तैयार थे वाओ करिश्मा, ये सब क्या है? करिश्मा, एक बात बताएं, तुम बहुत अच्छी हूँ, हमारे इतना खयाल रखती हो, हमारे हर सुख दुख में, हमारे इतना साथ देती हो अच्छा, अगर हम आपका साथ नि देंगे तो और कौन देगा? अच्छा, वो सब छोड़ो, हमने न आपके लिए आपकी फेवरेट खिर बनाई है, ज़रा खाकर बताना कैसी बनी है कीर तो बहुत अच्छी है, अच्छी है ना, लो और खाओ हुह, हुँँँश्मर, हमारे कले में कुछ हो रहा है, पेंशन मतलो, होता है, सेहर खाने के बाद ऐसा ही होता है, हाँ वैसे तो ना आपको खुदी चुल्लू बर पानी में डूपकर मर जाना चेले था पर हमने सोचा आपकी पत्नी होने के नाते ये फर्स भी हम ही निबा देते हैं अगर हमें पहले पता होता ना आप इतनी बड़े ढखकन हो तो ये पजबारे के चक्कर में ना पड़ते हम पहले आपको मार देते हैं करश्मा हमारो के हमें करश्मा बहुत तड़प रहो ना आपको पता है हम भी बिल्कुल ऐसे ही तड़प रहते हैं उस मेलो ड्रामेटिक महाईश्वरी परिवार में अपने अलग घर के लिए बिजनिस के लिए और आप हो ना आप आपने हमारे सारे समनों पर पानी फिर दिया लेकिन कोई बात करिश्मा को भी अपना करिश्मा दिखाना आता है आपना अपने परिवार के बिल्कुल टेंशन मत लेना थाम है ना हम सब का बहुत अच्छी से ख्याल रखींगे गुद्बाई पतीदेश हाँ भाभी अलो देवर जी आप लोग जल दिया जाएए वो प्रेम ने जहर खा कर रात पच्छा कर ली यह क्या कहरे हो भाभी आप प्रेमों में छोड़कर क्यों चले गए देवर जी भाभी मैं मैं आभी आतो आभी आतो हमें माफ कर देना करिश्मा और हमारी तरफ से हमारे परिवार से महीं माफी मांग लेना हमें किसी का सामना करने की हिम्मत नहीं थी इसलिए फोन पे ही मेसेज कर रहे हैं हम एक बोच्थे महेश्वरी एंपायर पर और बुरे परिवार पर हम किसी के काम आने वाले नहीं थे इसलिए अपनी जान दे रहे हैं तुम अपना ध्यान रखना और और मेरे पुरे परिवार का भी ध्यान रखना यह मेरी भाईया का आखरी मेसेज था दीदी, आप हमारे साथ घर चलो जीचू के जाने के बाद हम आपको यहां के लिए नहीं रहने देंगे बेटा, तो रिश्मा अमारी भी बेटी है हम इसका खयाल रखना चाहते है इसलिए इसे हमारे पास ही रहने दो हम आपको बेटान रहने पास हमारे पास है कर दो कर दो आशेश आशेश क्या बादय देबरजी बाटने वाली चीज़ चुपा रहा है हमें भी एगलास पिलाएं ना भावी आप भी ट्रिंग करती हैं और आप ना हमें ये भावी भावी बोलना बन करें सिर्फ करिश्मा का हूँ आप हमारे लिए देवर से बढ़कर दोस्त हैं दीजे हमें लाइए हम खुदी कर लेते और ये बाद शराब की तो हमारा हाल भी कुछ आपी के जैसा है चाम नशे के लिए नहीं कम बुलाने के लिए पीते हैं बस कर लाद लेगा कर दोए़ू अ, बिएगना देवर्जी सुमें आगया है, करिश्मा के अगले करिश्मेका हम यहां कैसे आए आशिस जी कल राट जो कुछ भी हुआ क्या आपको कुछ भी याद नहीं नहीं क्या हुआ कर राट को कल राट हम दोनों गार्डन में शराब पी रहते और उसके बाद आपने इसा नहीं हो सकता आपने हमें रोका क्यों नहीं कैसे रोकते हम आपने हमसे का कि आप हमको पसंद करते हो और सच तो यह आशिस जी हम भी आपको बहुत पसंद करते हैं इसलिए चाहते हुए भी मापको रोक नहीं पाए लेकिन आपको तो कुछ याद ही नहीं इसका मतलब कल राट जो कुछ भी हुआ सब जूट का जवाब दीजे आशिस जी क्या कल राट आपने हमसे जूट कहा क्या आप हमको पसंद करते हैं करते हैं लेकिन हम दोनों कभी कभी एक नहीं हो सकते क्योंकि जो रिष्टा आपका और भाईया का था वो हमें कभी एक नहीं होने देगा आशिस जी प्रेम और हमारे बीच रिष्टा था पर अपना तो रिष्टा है और ना ही प्रेम करिश्मा करिश्मा जी जी मा आई इंसान अगर अपने दिमाग का सही तरीके से इस्तेमाल करे तो वो बड़े से बड़े मर्ज और बड़ी से बड़ी महामारी की दवा खोच सकता है लेकिन अगर उसी दिमाग का वो गलत इस्तेमाल करे तो गोला बारूद बंप जैसी विनाशक वस्तों का निर्मान करता है जिसकी वज़े से शहर और कस्पे बरबाद हो जाते हैं देखा जा तो करिश्मा के जीवन में कोई कटनाई थी ही नहीं उसे एक अच्छा पती मिल गया था एक अच्छा ससुराल मिल गया था लेकिन इन सब के बावजूद भी लालसा और लालत से भरे हुए उसके दिमाग में एक के बाद एक शड़ेंत्र की रचना हो रही थी आप सोच रहे होंगे कि एक आउरत होकर ऐसी घिनावनी हरकत करने का खयाल भी मन में कैसे आ सकता है तो आगे चलकर करिश्मा जिस हैवानियत को अन्जाम देने वाली थी उसे देखकर आपकी रूह तक काप जाएगी हमारी कमपणी ने जो उज्जेन वाला टेंडर खोया है तो आप दोनों के लापरवाई की वज़े से नहीं एक एमपलोई की दगाबाजी की वज़े से खोया है क्या मतलब भाबी हमारे कमपणी का जो जुनियर मैनेजर एज़े हमारे टेंडर के कोर्ट्स लिग किये नहीं भाबी ऐसा नहीं हो सकता आपको कोई गलत फैमी हुई है हम जानते इशा तुम ये सब क्यों कह रही है क्योंकि तुम जैसे प्यार करती हो है ना प्यार? क्या मतलब है आपका? हाँ आशिश, इशा जैसे प्यार करती है लेकिन जैस सिर्फ इशा को यूज कर रहा है उससे प्यार का नाटक कर रहा है हमने कई बर तुम दोनों को साथ में आते जाते देखा है तभी तुम्हारे दिल की बात समझ गहते हमने सोचे, माँ बाबू जी से तुम्हारे रिष्टे की बात करकर तुम्हें सर्प्राइस देंगे लेकिन उससे पहले एक बार अपनी तसली के लिए जै का पैक्राउंड चेक करना जा देगे इसलिए हमने एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर हायर किया और देखो, हमें उसके मेल से क्या मिला इशा, जै नहीं ये टेंडर के कोट्स लिख किये है वो एक नंबर का मतलबी और लालची इन्सान है और हमने पुलिस को बुला लिया है उसे अरस्ट करने के लिए पापी लेचले इसे मैं, सर, देखिये न, मुझे कहां लेके जा रहे है शायद इनको कोई गलत फ्रह में हुई है मेंचे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा आप पुलीस कुछ बोलिये न मैं, सर, मैं, मैं सुनिए, हमेशा की बहुत फिकर हो रही है प्रेम के गम से उबरे ही नहीं थे कि हमारी बच्ची खा दिल तूट गया हमारी तो समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर जय ऐसा कैसे कर सकता है हमने खुद उसे नोकरी पर रखा दा और उसने हमारे साथ काम भी किया है और आज देखो वो किस तरह से बाबू जी अब जो हो गया है उसके बारे में सोच का टेंशन लेने से क्या फाइदा हमें अब आगे की सोचनी चाहिए हमें लगता है कि हमें जल से जल देशा की शादी कर देनी चाहिए शादी ये आप क्या कह रहे हैं शादी और इस वक्त हाँ जय अभी बेल पर बाहार है और बार बार इशा से मिलने की कोशिश कर रहा है अगर हम उसके शादी कर देंगे तो वो उसका पिछा छोड़ देगा और वैसे भी हमें अब प्रेम के बिना आगे बढ़ना होगा उनके बिना जीना सीखना होगा हमे बात तो तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो बहू हम इशा के लिए आज से ही लड़के देखना शुरू कर देते हैं अब बाबुजी हमारे दिमाग में इशा के लिए एक परफेक्ट लड़का है और आप सब भी उस पर आग बंद करके भरोसा कर सकते हैं ऐसा कौन है? वरून वरून? क्या हुआ बहू? सब ठीक तो है? बता नहीं माजी कुछ दिनों से हमारे तब्या ठीक नहीं लग रहे हैं बहुत जी मचल बहुआ क्या हुआ बटा? बहुआ क्या हुआ बहू को सुनिए हमें लगता है खुश खबरी है मभू पेट से है कहा रह गया यह देवर जी? कितनी अच्छी एक्टिंग की थी हमने प्रेगनेंट होने की लेकिन अब तक तो आ जाना चाहिए था आये क्यों नहीं? अरे आजाये वह हम आपसे कुछ पूछना जाते हैं यही न कि यह बच्चा आपका है या प्रेम का हाँ क्या फर्क पड़ता है यह बच्चा चाहे जिसका हो कहलाएगा तो प्रेम का ही न हमें फर्क पड़ता है जाना जाते हैं हम क्यों कर रहे हैं आप हमारे साथ ऐसा क्यों खेल रहे हैं आप हमारे दिल के साथ आप ही ने हमसे कहा था ना कि आपको हमसे कोई रिष्टा नहीं रखना तो हम दूर हो गए अब हम आपके बच्चे बतलब यह बच्चा हमारा ही है हाँ यह आपका ही बच्चा है आप बाप बनने वाले हो अब कबराई है अब कबराई है अब हम किसी से कुछ नहीं कहेंगे आप प्लीज रोना बंद कीजिए यह आप भी जानती हैं कि हम भी आपसे प्यार करते हैं बस इस बात से डरते हैं कि जब मा बाबुजी को यह सब पता चलेगा तो भोलो क्या सोचेंगे कुछ नहीं सोचेंगे हम कुछ होंगे कि इस बच्चे को मा और बाप दोनों का प्यार मिलेगा और इससे बड़ी खुशी की बात क्या होगी कि हमारी करिश्मा को आगे का जीवन अकेले वैतेत नहीं करना पड़ेगा देखना हम कली पंडित जी को बुलाते हैं और इश्या और वरुन की शादी के साथ तुम दोनों की शादी पिताय करेंगे दोनों जोडियों का एक साथ विवाह करने के लिए अगले महिने की 20 तारिक का महुरत शुब है मुबारखो विटा धन्यवाद पंडित जी अरे वरुन वहां क्यों खड़े हो आके बड़ों का अश्रवाद दो जी खुश रहो बहुत दिनों बाद घर में कुछ अच्छा होने जा रहा है हमें माता रानी के मंदिर जाना चाहिए हाँ बिलकुल चलते हैं बाओ जी आप लोग चलिए हमें एक मीटिंग के लिए जाना है ठीक है बेटा चलो मा जी हम भी घर पे रुखना चाहते हैं वो मंदिर का रास्ता पत्रेला है ना हम कोई रिस्क निलेना चाहते हैं नहीं होने वाली जीजू आप सब जाए हम रुखते हैं यहां दीदी का ध्यान रखने के लिए ठीक है चलो लो दीदी चेर्स चेर्स भाई सवाल कर दीदी रेग्नेंसी मंदारू नहीं पीते हैं तू पे ना भाई वैसे भाई यह लोग कितने पेवकुफ है ना यह लोग ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं मैं यह प्रेग्नेंट फ्रेग्नेंट होकर अपना सेक्स साफ फेगर खराब करूँगी हां लेकिन दीदी जब कुछ महीनों बाद तुमारा पेट बढ़ा नहीं होगा और बच्चा बाहर नहीं आएगा तब आप उनसे क्या जोट बोलोगी भाई तेरी बहन है ना तुर टेंशन ना ले मैंने कल ही टीवी सीरियल में देखा था एक औरत का बच्चा मर जाता है सारे डायलोग सेम टू सेम सुना दूंगी मा जी बाबुजी आशिश हमारा बच्चा नहीं रहा हमारा बच्चा मर गया आशिश वो भी फ्रेम की तरह हमें इस दुनिया से छोड़कर चला गया दीदी, ओवर एक्टिक कर रही हो पकड़ी जाओगे करिश्मा के करिश्मे को जब पुलीस ना पकर पाई तो ये लोग क्या चीज है तुझे याद है ना कैसे हमने प्रेम को मार कर उसे सुसाइट बता दिया कैसे हमने जय के खिलाफ जूटी शिकायत दर्ज करके उसे नौकरी से निकलवा दिया ये लोग क्या चीज है इन्हें तो हम ऐसे समभाल लेंगे वा बाभी अब कितनी अच्छी आक्टिंग कर लेती है लेकिन बस अब मैं आपको हमारे परिवाद को और बेवकुफ नहीं बनाने दूँगी मैं सबको साच साच साब अदा दूँगी जोड़ो मुझे जोड़ो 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 जोड़ में जला दे बाड़ी जल जाएगी तो DNA नहीं मिलेगा सब को लगएगा इसे जैने गिड्नैप किया है हाँ यह अच्छा एडिया अब को नाया होगा इदी बताओ जल्दी क्या करें इसका वरुन सुन तो इसे ले जाकर के चुपा दे मैं कुछ करती हूं जा जल्दी क्या हुआ करिश्मा जी इतना टाइम क्यों लगा दिया वो हम बात्रूम में थे और वरुन सो रहा था बेटा सब ठीक तो है ना तुम इतनी भरेशान क्यों लग रही हो और ये इतना बसीना बसीना वो एक्चुली माजी हमें बहुत गर्मी लग रहे हैं पेट से हो ना इसी लिए जब पेट से होते हैं तो प्यास भी ज़्यादा लगती है और गर्मी भी बहुत होती है मैं आपके लिए ठंडा पानी लाता हूं हाँ आप नहीं नहीं हम ले लेंगे यह कै यह कोन? यह कै यह कोन? इश आप, इश आप आशिष भीडा आशिष... प्रेम प्रेम से शादी करके इस गर का पटवारा करके सुकून से रहना चाहते हैं अपका वो जो बेटा है ना एक नमबर का नालायक निकला और उस नालायक से छुटकरा पाने के लिए हमें उसका खून करना पड़ा लेकिन सच्छी हम आप में से किसी को भी नहीं मारना चाहते थे लेकिन आपको बहुत याद आ रही थी ना प्रेम की अब आप लोग टेंजि कुन से रहना उपपर अब क्या करें दी दी तो कुछ मत कर जो करना है हम करें यह फोन दे अपना यह फिंगर प्रिंगर प्रिंट्स हाट आता अपना हलो इंस्पेक्टर साब हम हम अश्वरी हाँस से करिश्वा बोल रहें सर आप प्लीज जल्दी आजाए हमारे यह फून हुआ है हमारे यह कुछ और गुसायते उन्होंने पूरे परिवार को बार दिया आप प्लीज जल्दी आजाए है प्लीज प्लीज तो बड़ा जल्दी आगए चल जल्दी चल जल्दी चल भाई तुम कुछ में मत बोलना मैं सब संबाल लूँगी मैंने सीरियल में देखा है पुलीज को कैसे हंडल करते है ठीक है छुप रहे ना झाल एक प्लीज तो जल्दी आभाई रहे चीक करनी वैसी भरनी कि और आप लोगों ने बजपन में ये काहवत तो सुनी होगी जैसी करणी वैसी भरणी लेकिन हर बार जैसे आप जैसा नहीं मिलता तभी कबार महेश्वरी परिवार जैसे भले लोगों को अपने विश्वास की कीमत चुगानी पड़ती है हम यह नहीं कहते कि आप किसी पर विश्वास ना करें हम केवल यह कहते हैं कि आप किसी पर अंद विश्वास ना करें वरुन और करुष में यह भूल गए थे कि तीन चीजें छिपाई नहीं छिपती सूरज, चान्द और सच सच उस बहते पानी की तरह होता है जो चट्टानों का सीना चीर कर बाहर आ ही जाता है जैसा कि इस केस में हुआ सच सामने आ गया है इसी के साथ मैं आमित पचोरी आज की इस कहानी में विदा लेता हूं आपसे फिर मुलाकात होगी एक संसनी खेज वारदात के साथ तब तक याद रखेगा क्राइम से अगर मचना चाहते हैं तो अलट रही है क्राइम अलट जूर्म के खिलाफ आवास